बिजिनेस बड़ा करना है तो हमें यहां खड़े रहना होगा कि मुझे कुछ मालूम नहीं है आई रूड नो यहां से आपरेट कर रहा हूं कि मुझे सब कुछ मालूम है मुझे सब कुछ आता है मुझे मत सिखा तो आपका बिजनेस कभी आगे जाएंगा नहीं नबर दू मालिक के उपर इदे बहुत जदा निर्भरता है मतलब ओनर डिपेंडेंसी बहुत जदा इदी बिजनेस में है तो फिर अक्शन जो है बिजनेस में जो आउती है कारिया तो आक्शन कंसिस्टेंटली नहीं होती वह अलग-अलग समय पे अलग-अलग action होगी क्योंकि हर बार मालिक के तरफ आपको जाना पड़ेगा, मालिक जो बोलेंगा वो करना है, तो हर बार मालिक कुछ न कुछ अलग-अलग बोल सकता है, उसकी mental condition क्या है, emotional condition क्या है, वो हिसाब से मालिक उसका जवाब देंगा, और फिर वहाँ से action होंगी, तो हर बार एक ही problem है, एक समस्य का solution वो अलग-अलग हो सकता है, तो जितनी जादा मालिक के उपर, उनर के उपर dependency है, उतनी अलग-अलग actions हर बार हो सकती है, और वो बहुत बड़ा headache, सरदर्द हो जाएगा, और वो business autopilot जाने में problem होगी, नमबर तीन, business बहुत बढ़ाने का है, इसका मतलब बहुत ब्यस्त होना पड़ेगा, ब्यस्त होना पड़ेगा, अभी तुम्हें इतना ब्यस्त हूँ, अभी और बढ़ाऊंगा तो कैसा होँगा, मुझे टाइम मिलेगा नहीं, private personal life के लिए टाइम मिलेगा नहीं, तो ऐसा इसका मतलब नहीं है, business बढ़ाना, इसका मतलब busy होना एसक नहीं है business बढ़ाना उसके साथ साथ खुद को free करना और life enjoy करने के लिए खुद को free करना यह बी उसका मतलब होता है यह आप आपके business में team बनाते हैं लोगों की team team बनाते हैं रणनीती मनाते स्ट्रेटजी है और assistance है कारिया करने की प्रणालियक है तो definitely आपका बिजनेस जो है वो आटो पैलट के उपर जाएगा आप को वहा रहने की जरूत नहीं होगी माली को मारेनी की जरूत नहीं होगी माली को मांसे निकल भी गया तभी कुछ होने वाला है क्योंकि टीम से लोग वो काम कर रहे strategy है रणनिती बनाई हुई है किस तरह से काम करना और वो रणनिती कैसे आम्मल में लाना है system प्रणाली कार्य प्रणाली तो वह भी वहां हैं तो फिर माली की जरुति नहीं कि सब कुछ documented है सब कुछ लिखा हुआ है फिर आपकी वहां जरुति नहीं है तो यह दी करते हैं तो डिफिनेटली आपका बिजिनेश जो है वो बहुत बड़े पहिमाने पे बहुत बड़ा गुरू हो सकता है थैंक्यू वेरी मच करते हैं